सो गुड मॉर्निंग गाइस, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के यानी कि 29 मई के इंपॉर्टेंट Current Affairs को। देखिए हमारा पहला प्रश्न क्या है कि अभी हाल ही में सेला पास के नाम पर किस राज्य में पाई गई बंदर की एक प्रजाति का नाम रखा गया? तो आंसर होगा अरुणाचल प्रदेश। तो अभी जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के वैज्ञानिकों ने अरुणाचल प्रदेश में बंदर की एक नई प्रजाति खोजी है और उसी का नाम सेला पास के नाम पर रखा गया। क्या नाम रखा? सेला मकाक या मकाका सेलाई आप कह दीजिए। अच्छा, जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया मैंने बोला तो यहां से भी एक प्रश्न आपको याद आ गया होगा। अभी इसकी पहली महिला निदेशक कौन बनी थी? धृति बनर्जी। तो अभी जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के वैज्ञानिकों ने बताया कि ये नई प्रजाति अनुवांशिक रूप से इस क्षेत्र के अन्य प्रजातियों से अलग है। एक्चुअली में अरुणाचल प्रदेश में जो ये सेला दर्रा है, इसी की वजह से ये प्रजाति दूसरी प्रजातियों से अलग रही अभी तक। तो इसी कारण इस सेला दर्रे के नाम पे इस नई प्रजाति का नाम रख दिया गया सेला मकाक। अब बात अरुणाचल प्रदेश की है तो ये रहा मैप में अरुणाचल प्रदेश। कैपिटल क्या है इसकी? ईटानगर है। गवर्नर बी डी मिश्रा हो गए और मुख्यमंत्री है पेमा खांडू। अच्छा, अरुणाचल प्रदेश की राज्य तितली क्या नाम है? केसर ए हिंद। अभी अरुणाचल प्रदेश ने आत्मनिर्भर कृषि योजना और आत्मनिर्भर बागबानी योजना भी शुरू की थी और अरुणाचल प्रदेश ने ही 2021 को शिक्षा के वर्ष के रूप में घोषित किया था। और कुछ समय पहले हमने पढ़ा था अरुणाचल प्रदेश के नाम पर ही एक छिपकली की नई प्रजाति का नाम भी रखा गया था। और भारत में पहली बार वेनेडियम के भंडार मिले थे अरुणाचल प्रदेश के पापुम पारे जिले में। और जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की रिपोर्ट बताती है कि भारत में जितना भी ग्रेफाइट है उसका 35% अकेले अरुणाचल प्रदेश में है। तो याद रखना ये। बढ़ते आगे। फिर बताइए, मई 2022 में इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन की एथलीट समिति का अध्यक्ष किसे बनाया गया? तो आंसर होगा लवलीना बोरगोहेन। लवलीना बोरगोहेन ये एक बॉक्सर है और इनका नाम आपको जरूर याद होगा। अभी टोक्यो ओलंपिक में ब्रोंज मेडल इन्होंने जीता था और अभी इन्हीं को इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन की एथलीट समिति का अध्यक्ष बनाया गया है। और इनके अलावा एक भारतीय मुक्केबाज और हैं शिव थापा, जिनको आईबीए एथलीट समिति के सदस्य के रूप में चुना गया। तो अध्यक्ष तो बनी है लवलीना बोरगोहेन और सदस्य बने हैं शिव थापा। अभी हमने पढ़ा था बारहवां आईबीए महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप जो हुआ था टर्की के इस्तांबुल में, जिसमें भारत ने टोटल 3 मेडल जीते थे, एक गोल्ड था, 2 ब्रोंज थे। और इसी के साथ देखोगे तो भारत कौन से स्थान पे रहा? चौथे स्थान पे। टॉप पे इसमें टर्की रहा है। और यहाँ पे एक गोल्ड किसने जीता? निखत जरीन ने जीता है। और ये विश्व चैंपियनशिप में गोल्ड जीतने वाली पांचवी भारतीय महिला बॉक्सर बनी है। अच्छा यूं बताओ, इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन का हेडक्वार्टर कहां पर है? लुजैन स्विट्जरलैंड में है, जिसके अध्यक्ष है उमर क्रेमलेव। तो याद रखना ये। बढ़ते आगे फिर बताइए, मई 2022 में तीसरा ग्लोबल ऑर्गेनिक एक्सपो 2022 का आयोजन ये कहां पे किया गया? तो आंसर होगा नई दिल्ली में। तो अभी नई दिल्ली में तीसरे ग्लोबल ऑर्गेनिक एक्सपो 2022 का आयोजन किया गया। एक तो ये पॉइंट याद रखना। देखो एक्चुअली में क्या है, जो हमारी सरकार है वो चाहती है कि जो किसान है वो रसायन मुक्त खेती करें, यानी कि ऑर्गेनिक फार्मिंग करें। और कई प्राइवेट कंपनियां हैं, संस्थाएं हैं, वो भी इस क्षेत्र में आगे आकर के जैविक उत्पादों, जो ऑर्गेनिक प्रोडक्ट्स होते हैं, उनके रोजगार, व्यापार और कारोबार को बढ़ावा देने के लिए जागरूकता कार्यक्रम भी चला रही है। और इसी के लिए मतलब देश में परंपरागत कृषि को बढ़ावा देने के साथ जैविक उत्पादों को अंतरराष्ट्रीय बाजार उपलब्ध कराने के उद्देश्य से ये ग्लोबल ऑर्गेनिक एक्सपो का आयोजन किया जाता है। और इस साल ये इसका तीसरा संस्करण है। तो याद रखना, अभी तीसरा ग्लोबल ऑर्गेनिक एक्सपो 2022 का आयोजन कहां पे किया गया? नई दिल्ली में। अच्छा, ऑर्गेनिक से तीन चार प्रश्न आपको याद रखने होंगे। एक तो अगर आपसे पूछे कि भारत का पहला ऑर्गेनिक स्टेट कौन सा है, तो आंसर होगा सिक्किम है। और पहला ऑर्गेनिक यूनियन टेरिटरी कौन सा है, तो लक्षद्वीप है। उसी तरह से पहला ऑर्गेनिक कंट्री कौन सा है, तो भूटान है। और आपको याद होगा लद्दाख भी ऑर्गेनिक बनने के लिए इसने अभी सिक्किम के साथ समझौता किया था और लक्ष्य रखा है 2025 का। अब बात दिल्ली की है, और जब भी दिल्ली की बात आती है तो आपको माइंड में क्लिक करेगा कि हाँ अभी तो इसके नए उपराज्यपाल बन चुके हैं, कौन? विनय कुमार सक्सेना। और अभी भारत के सबसे बड़े ड्रोन महोत्सव का आयोजन भी किया गया था नई दिल्ली में ही, जिसका उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया था। आपको याद होगा एमएसएमई मंत्रालय ने अभी बताओ कहां पे पहला खादी उत्कृष्टता केंद्र का उद्घाटन किया, तो भी आंसर होगा दिल्ली। अभी मुख्यमंत्री मुफ्त सीवर कनेक्शन योजना कहां पे शुरू हुई? दिल्ली में। अभी दिल्ली सरकार ने अपना शिक्षा गीत लॉन्च किया था जिसका नाम है इरादा कर लिया है हमने, अच्छी बात है। और अभी एशिया का सबसे बड़ा अंतरराष्ट्रीय खाद्य और आतिथ्य मेला यानी कि international food and hospitality fair जिसका नाम है आहार 2022, ये कहां पे हुआ? नई दिल्ली में ही। और अभी दूसरे खेलो मास्टर्स गेम्स 2022 ये भी हुए थे नई दिल्ली के त्यागराज स्टेडियम में। अभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने नई दिल्ली में ही प्रधानमंत्री संग्रहालय का भी उद्घाटन किया था। और आपको याद होगा भारत का पहला ई वेस्ट इको पार्क ये भी बनेगा कहाँ पे? दिल्ली में ही। दिल्ली पुलिस ने अभी उन्नति नाम से एक ई लर्निंग प्लेटफॉर्म भी लॉन्च किया था। और देश का पहला स्मोक टावर लगा है दिल्ली में ही। और भारतीय रेलवे कहाँ पे सबसे बड़ी कुश्ती अकादमी स्थापित करेगा? किशनगंज दिल्ली में। और मुझे बताओ प्रो कबड्डी लीग 2022 का खिताब किसने जीता? जो ये इसका आठवां संस्करण था, इसको जीता दबंग दिल्ली ने पटना पायरेट्स को हरा करके। तो ये सारे पॉइंट याद रखना, बढ़ते हैं आगे।
चलिए फिर बताइए, मई 2022 में हुए international shooting sports federation junior विश्व कप 2022 में भारत कौन से स्थान पर रहा? तो भारत पहले स्थान पर रहा। अच्छा, पहले तो ये बताओ, international shooting sports federation junior विश्व कप 2022 ये हुए कहां पे? जर्मनी में, जर्मनी के सुहल में। इसमें भारतीय जूनियर शूटिंग टीम ने टोटल 33 मेडल जीते हैं, जिसमें से 13 गोल्ड हैं, 15 सिल्वर हैं और 5 ब्रोंज हैं। और इसी के साथ भारत पहले स्थान पर रहा। दूसरे स्थान पे इटली है। अच्छा, अगर मैं आपसे पूछूं इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट्स फेडरेशन का हेडक्वार्टर कहां पर है? म्यूनिख, जर्मनी में। अच्छा, तीन प्रश्न मैं आपसे पूछूंगा। एक तो आप मुझे बताओ, अभी 12वीं hockey India senior women national championship इसको किसने जीता? पहले तो ये याद रखो ये हुई कहां पे थी? भोपाल, मध्य प्रदेश में। इसको उड़ीसा ने जीत लिया कर्नाटक को हरा के। लेकिन अगर आपसे पूछे कि 12वीं राष्ट्रीय sub junior women's hockey championship 2022 जो कि अभी मणिपुर के इम्फाल में हुई थी, इसको हरियाणा ने जीत लिया झारखंड को हरा के। और अगर आपसे पूछे कि 12वां IBA international boxing association महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप जो कि अभी टर्की के इस्तांबुल में हुई थी, उसमें भारत चौथे स्थान पर रहा है। अभी हमने पीछे ही पढ़ा था, जिसमें गोल्ड जीता है निखत जरीन ने, एक गोल्ड आया है इसमें। तो ये चीजें आपको याद रखनी है। बढ़ते आगे। अच्छा बताओ, अभी मई 2022 में भारत के पहले लेवेंडर फेस्टिवल का आयोजन ये कहां पे किया गया? तो आंसर होगा जम्मू कश्मीर में। तो जम्मू कश्मीर के डोडा जिले के भद्रवाह में देश के पहले लेवेंडर फेस्टिवल का आयोजन किया गया। अभी 25 और 26 मई को किया गया था। इस उत्सव का मकसद क्या है? लेवेंडर को बढ़ावा देना। और आपको बता दूं कि लेवेंडर को डोडा ब्रांड उत्पाद के रूप में नामित किया गया है। और ये जो डोडा स्थान है ये भारत की बैंगनी क्रांति या पर्पल रिवॉल्यूशन या कह दीजिए एरोमा मिशन का जन्मस्थल है। एरोमा मिशन मतलब इसमें वो पौधे आते हैं जो सुगंधित भी हैं और मेडिसिनल प्रॉपर्टी भी रखते हैं, जैसे कि तुलसी तो आप जानते ही होंगे, लेकिन इन सब में लेवेंडर सबसे बेस्ट है। और भद्रवाह से आपको याद आना चाहिए, देश का पहला national institute of high altitude medicine ये भी भद्रवाह में बनाया जा रहा है। और हमने पढ़ा था जम्मू कश्मीर में विधानसभा के परिसीमन के लिए परिसीमन आयोग बनाया गया था और उसके अध्यक्ष बने थे रंजन प्रकाश देसाई। और इसके अनुसार कितनी सीटें होंगी? 90 सीटें होंगी। देखो, वर्तमान में जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन है? मनोज सिन्हा है। अभी जम्मू कश्मीर ने जन निगरानी एप्लीकेशन को लॉन्च किया था। और बताओ, प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के तहत 100% परिवारों को शामिल करने वाला देश का पहला जिला कौन सा बना? तो जम्मू कश्मीर का सांबा जिला। और भारत की पहली कार्बन न्यूट्रल पंचायत बना है जम्मू कश्मीर का पल्ली गांव। अभी जम्मू कश्मीर सरकार ने अथवास पहल भी शुरू की थी, डल झील को साफ करने के लिए। और डल झील पर ही बताओ अभी किस बैंक ने तैरता हुआ एटीएम स्थापित किया था? तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने। जम्मू कश्मीर में ही हैरत महोत्सव मनाया गया, कंचोत महोत्सव यहाँ पे मनाया गया, पुष्कर फेस्टिवल मनाया जाता है जम्मू कश्मीर में ही। और जम्मू कश्मीर के कश्मीरी कालीन को क्यूआर कोड आधारित जीआई टैग भी दिया गया। आपको याद होगा बीजिंग ओलंपिक 2022 हुए थे अभी चाइना में, और एकमात्र भारतीय थे जिन्होंने इसमें पार्टिसिपेट किया, उनका नाम था मोहम्मद आरिफ खान, वो जम्मू कश्मीर से ही थे। और बताओ जम्मू कश्मीर के किस गांव को जम्मू कश्मीर का पहला दूध गांव घोषित किया गया? तो आंसर होगा जेरी। और 100% दोनों डोज यानी कि जो वैक्सीन लगी थी कोरोना की वो देने वाला पहला गांव भी जम्मू कश्मीर का ही था, वेयान गांव। तो ये पॉइंट्स ध्यान रखना आप, पढ़ते हैं आगे। चलिए बताइए अभी हाल ही में किस भारतीय को डब्ल्यूटीओ यानी कि वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की व्यापार पर तकनीकी बाधाओं पर समिति का अध्यक्ष बनाया गया? तो आंसर होगा अनवर हुसैन शेख। तो भारत सरकार के एक अधिकारी है अनवर हुसैन शेख, जिनको अभी व्यापार पर तकनीकी बाधाओं पर विश्व व्यापार संगठन की समिति का अध्यक्ष बनाया गया है। मतलब टेक्नोलॉजी से रिलेटेड जो बैरियर है उसके लिए एक कमिटी है, उसके ये अध्यक्ष बने हैं, जो कि एक भारतीय हैं, इसीलिए ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है। अच्छा, अभी हज समिति के अध्यक्ष कौन बने थे? एपी अब्दुल्ला कुट्टी। और अगर आपसे पूछे कि ऑस्कर जीतने वाले पहले मुस्लिम एक्टर कौन बने, तो रिज अहमद बने। और अगर मैं आपसे पूछूं कि 2022 के अंतर्राष्ट्रीय महिला साहस पुरस्कार के लिए किसे चुना गया था, तो रिजवान हसन को। चलो मुझे बताओ इस्लामोफोबिया डे ये हम कब मनाएंगे? 15 मार्च को। और मुस्लिम महिला अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? 1 अगस्त को। क्यों? क्योंकि 1 अगस्त 2019 को ट्रिपल तलाक के खिलाफ कानून बनाया गया। बाकी देखो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की बात करें तो स्थापना होती है इसकी 1 जनवरी 1995 को। हेडक्वार्टर जेनेवा स्विट्जरलैंड में है और टोटल मेंबर कंट्रीज है 164 और एक सौ चौसठवां वन सिक्सटी फोर्थ नंबर का बना था अफगानिस्तान। और इसकी पहली महिला डायरेक्टर जनरल कौन है? नागोजी ओंकाजा इवेला, जो कि खुद नाइजीरिया से है। तो ये सब याद रखना। बढ़ते हैं आगे। चलिए बताइए मई 2022 में डाक विभाग और इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक की आरोहण 4.0 नाम की बैठक ये कहां पे शुरू हुई? तो आंसर होगा शिमला में। तो डाक विभाग और इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के वरिष्ठ पदाधिकारियों की बैठक है ये, जिसे कहा गया आरोहण 4.0। ये कहां पर आयोजित हुई? हिमाचल प्रदेश के शिमला में। और इस बैठक का उद्देश्य क्या है? वित्तीय समावेश यानी कि फाइनेंशियल इंक्लूजन को बढ़ावा देना, मतलब समाज के हर वर्ग को बैंकिंग सेवा से जोड़ना और डिजिटल बैंकिंग को बढ़ावा देना, ये भी इस बैठक का मुख्य उद्देश्य है। अच्छा, वित्तीय समावेशन की दुनिया की सबसे बड़ी योजना कौन सी है? जन धन योजना, जो शुरू हुई थी 28 अगस्त 2014 को, जिसमें जीरो बैलेंस अकाउंट खोले गए थे। अच्छा, इंटरनेशनल पोस्ट पेमेंट बैंक की बात करें, स्थापना होती है 1 सितंबर 2018 को। आपको याद होगा अभी इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक ने फिनक्लूवेजन नाम की एक पहल भी लॉन्च की थी और कुछ समय पहले इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक और डाक विभाग ने मिलकर के एक डिजिटल एप्लीकेशन है डाक पे, इसको भी लॉन्च किया था। इसके एमडी सीईओ जे वेंकट रामू है। टैगलाइन होती है आपका बैंक आपके द्वार, याद रखना ये। बढ़ते आगे चलो बताओ, मई 2022 में Garden Reach Ship Builders and Engineers इसने एक भारतीय नौसेना सर्वेक्षण पोत को लॉन्च किया, उसका नाम क्या है भाई? तो आंसर होगा आईएनएस निर्देशक। तो भारतीय नौसेना के लिए एल एन टी शिप बिल्डिंग की मदद से Garden Reach Ship Builders Engineers चार सर्वेक्षण पोत तैयार कर रहा है और इसमें अभी दूसरा वाला अभी चेन्नई में लॉन्च कर दिया है जिसका नाम है आईएनएस निर्देशक। और पहले वाले का नाम था आईएनएस संध्याक, जिसे 2021 में कोलकाता से लॉन्च किया गया था। और अभी दूसरा वाला याद रखना आईएनएस निर्देशक इसका नाम है। अच्छा, आईएनएस ध्रुव ये नाम आपने याद रखना है, ये भारत का पहला परमाणु मिसाइल ट्रैकिंग जहाज है। और आईएनएस विक्रांत ये भारत का पहला स्वदेशी विमान वाहक पोत है। और जो आईएनएस विराट है ना, इसे ग्रैंड ओल्ड लेडी भी कहते हैं, ये हमने इंग्लैंड से लिया था लेकिन अभी इसे डिकमीशन कर दिया हमने। और आईएनएस राजपूत आप जानते हो, ये भारत का पहला विध्वंसक जहाज था, इसे भी अभी विशाखापत्तनम से हमने डिकमीशन कर दिया। अच्छा बताओ, हमारे नेवल चीफ कौन है? आर हरि कुमार है। और नौसेना दिवस हम 4 दिसंबर को मनाते हैं। और अभी हमारे नए आर्मी चीफ बने हैं, उनका नाम है मनोज पांडे। और एयर चीफ मार्शल कौन है? विवेक राम चौधरी है। ये भी याद रखना। बढ़ते आगे चलिए बताइए, अभी हाल ही में मनी स्पाइडर ये देश में पहली बार कहां पे देखा गया? तो आंसर होगा Wayanad wild life sanctuary. Money spider वैसे तो ये आमतौर पर यूरोप के घास के मैदानों में पाया जाता है, पर अभी इसे केरल में जो वायनाड वन्यजीव अभ्यारण्य है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, वहां पे इसे पहली बार देखा गया है। अच्छा, आप मुझे तो ये बताओ कि भारत के अभी नवीनतम नेशनल पार्क ये कौन सी बनी है? तो आंसर होगा देहिंग पटकई नेशनल पार्क, और ये असम की सातवीं भी है, सेवंथ नंबर की। और रामगढ़ विषधारी अभ्यारण्य ये राजस्थान के बूंदी में है, जो कि राजस्थान का अभी चौथा और देश का बावनवा फिफ्टी टू नंबर का टाइगर रिजर्व बना। लेकिन अभी भारत का तिरपनवा फिफ्टी थ्री नंबर का टाइगर रिजर्व बन चुका है। कौन सा वाला है और कहां पर है, इसका उत्तर आपको देना है। और अस्कोट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की बात करेंगे, ये अभी न्यूज में था, ये उत्तराखंड में है। अभी इसे इको सेंसिटिव जोन घोषित किया गया था, तो ये भी आप याद रखना। बढ़ते आगे चलिए बताइए, मई 2022 में किस राज्य मंत्रिमंडल ने राज्यपाल की जगह मुख्यमंत्री को राज्य के द्वारा संचालित विश्वविद्यालयों का कुलपति बनाने वाले विधेयक को मंजूरी दे दी है? तो आंसर होगा पश्चिम बंगाल। वैसे तो आप सभी को पता है कि राज्य के जो राज्यपाल होते हैं वो उस राज्य की यूनिवर्सिटीज के चांसलर होते हैं, पर अभी पश्चिम बंगाल ने कहा कि अब जो चांसलर हैं वो राज्यपाल न होकर के मुख्यमंत्री होगा। किसने कहा? पश्चिम बंगाल ने। तो अब बात पश्चिम बंगाल की है तो ये रहा मैप में पश्चिम बंगाल, कैपिटल इसकी कोलकाता है, जो कि किस नदी के किनारे स्थित है? हुगली नदी के किनारे। और यूको बैंक का हेडक्वार्टर आपको यहीं पे मिलेगा, बंधन बैंक का भी यहीं पे मिलेगा, जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया हो गया, इन सब का हेडक्वार्टर यहाँ पर है। अभी कोलकाता बंदरगाह, कोलकाता जो पोर्ट है उसका नाम बदल के डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी के नाम पे कर दिया गया। यहाँ के मुख्यमंत्री हैं ममता बनर्जी और गवर्नर कौन है? जगदीप धनखड़ है। और अभी हमने पढ़ा था जो ममता बनर्जी, इनको विशेष बांग्ला अकादमी पुरस्कार भी मिला। इनके ऊपर एक बुक भी आई है ममता बियॉन्ड 2021, जिसको जयंता घोषाल ने लिखा है। और बताओ अभी अपना जैव विविधता रजिस्टर पाने वाला पहला मेट्रो शहर कौन सा बना? तो आंसर होगा कोलकाता। और एक पियाली बसाक हैं, पर्वतारोही हैं, ये पश्चिम बंगाल की। पढ़ा था इनके बारे में हमने कि बिना ऑक्सीजन सपोर्ट के माउंट एवरेस्ट को फतेह करने वाली पहली भारतीय बनी है ये। और बताओ अभी किस राज्य ने शिक्षा के क्षेत्र में स्कॉच अवार्ड जीता? तो आंसर होगा पश्चिम बंगाल। और पश्चिम बंगाल में आपको नेताजी सुभाष चंद्र बोस अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा भी मिलेगा कोलकाता में। और पश्चिम बंगाल में ही बनेगा देश का पहला टायर पार्क भी। और यहीं पे आपको सुंदरबन नेशनल पार्क हो गया, बुक्सा टाइगर रिजर्व हो गया, गोरुमारा नेशनल पार्क हो गया, न्योरा वैली नेशनल पार्क हो गया, सिंगालीला नेशनल पार्क हो गया, एक जल्दापारा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी है, महानंदा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ये सब आपको मिलेंगे पश्चिम बंगाल में। तो याद रखना, ये पढ़ते आगे। अच्छा बताइए, अभी आरबीआई ने बैंकों की उपभोक्ता सेवाओं में सुधार के लिए किसकी अध्यक्षता में छह सदस्यीय समिति का गठन किया? तो आंसर होगा बीपी कानूनगो। तो अभी आरबीआई ने बैंकों की उपभोक्ता सेवाओं का असेसमेंट यानी कि उनका मूल्यांकन करने के लिए एक समिति का गठन किया है। किसकी अध्यक्षता में? बीपी कानूनगो की। और किस लिए किया गया? तो बैंकों की उपभोक्ता सेवाओं में सुधार के लिए, उनके मूल्यांकन के लिए। इसमें टोटल छह मेंबर हैं। अच्छा, अभी याद होगा आपको, डिफॉल्टरों से धन की वसूली के लिए सर्वोच्च न्यायालय समिति का प्रमुख किसे बनाया गया था? प्रदीप नंदराजोग को। और अभी चार धाम परियोजना पर समिति के अध्यक्ष बने थे ए के सीकरी। उसके अलावा लद्दाख की भाषा, संस्कृति और भूमि के संरक्षण के लिए जी किशन रेड्डी की अध्यक्षता में एक समिति बनाई गई थी। और आरबीआई की बात करें तो स्थापना होती है एक अप्रैल 1935 को और हेडक्वार्टर मुंबई में है। चलो बताओ, आरबीआई की स्थापना किस समिति समिति की सिफारिश पर हुई थी? यंग हिल्टन आयोग। इसका राष्ट्रीयकरण हुआ 1 जनवरी 1949 को। वर्तमान में गवर्नर शक्तिकांत दास 25वें नंबर के हैं।
पहले ब्रिटिश गवर्नर थे ऑसबॉर्न स्मिथ और पहले इंडियन गवर्नर थे सी डी देशमुख। तो याद रखना, ये बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए अभी हाल ही में किसे अचीवर्स ऑफ बंगलुरु पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा डॉक्टर विश्व करियप्पा। तो सैन ग्रुप ऑफ कंपनीज के मैनेजिंग डायरेक्टर हैं विश्व करियप्पा, इनको अचीवर्स ऑफ बंगलुरु पुरस्कार से सम्मानित किया गया। और ये जो पुरस्कार है उन्हें दिया जाता है जिन्होंने विभिन्न क्षेत्रों में उत्कृष्टता हासिल की है। अच्छा, अभी रॉयल गोल्ड मेडल 2022 ये किसे मिला? बीवी दोषी को। और व्हीटली गोल्ड अवार्ड हिम तेंदुए के संरक्षण के लिए मिला था चारुदत्त मिश्रा को। तो अब बात करेंगे कल के वीडियो में पूछे गए प्रश्न के उत्तर की। तो कल के वीडियो में क्या पूछा था कि जैव विविधता रजिस्टर पाने वाला पहला मेट्रो शहर कौन सा बना? तो आंसर होगा कोलकाता। आप सभी ने प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर दिया है। और गाइज अगर सेशन अच्छा लगे तो प्लीज इसे लाइक करके अपने दोस्तों के साथ में शेयर जरूर कर देना। और आपको बता दूं इन सभी का क्विज बना करके अपलोड कर दिया गया है आपके crack exam एप्लीकेशन पे, वहीं पे इसकी पीडीएफ भी आपको मिल जाएगी। Crack exam एप्लीकेशन का लिंक मिलेगा आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहीं पे टेलीग्राम का लिंक भी आपको मिल जाएगा। अब ये रहा आज का आपका होमवर्क प्रश्न।